एक से बढ़कर एक स्टन्स देखने और सीखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए आकिडी हाट पिस्टन्स यूटूब चैनल को और इस बैल आइकॉन को प्रेस कीजिए मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो चलिए वीडियो स्टाट करते हैं वह सब्सक्राइब वाला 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 वा अबिए कि झालाओा कि अलाओ कि अलाओ को मँड़ advocacy अलाओ को है यldशे स fulf kijken यू है अलाओ कि अलाओ कि अए-ज़ कि अलाओ की किुछ है कि कि 입 इह भी और देस रह झारा काल इभे इफ़ आंए कि अनी दोरोह यू है वन employment तो दोस्तों ये है बजाज कमपनी की सबसे अलग सबसे हटके दिखने वाली बाइक बजाज V15 ये बाइक 150cc सिंगल सिलेंडर इंजन के साथ आती है जो के 5 गेर टांसमेशन पर काम करती है ये इंजन 11.83 बहपी तक का पावर प्रडूस करता है इस बाइक की सीट हाइट है 780 mm और ग्राउंड क्लेरंस है 165 mm इस बाइक में आप 13 लिटर तक का फ्यूल डाल सकते हैं और इस का वेट है 135.5 kg इस बाइक में सामने की तरफ 240 mm वाला डिस्क और पीछे की तरफ 130 mm वाला ड्रम ब्रेक मिलता है तो दोस्तों इस बाइक में आप 109 km तक की टॉप स्पीड आसानी से अचीव कर सकते हैं और अगर माइलेज की बात करें तो इस बाइक में आप 45 km तक का माइले जिसका साउंड भूती कमाल का है तो गाइस अगर कौन की बात करें तो इस बाइक में 150cc का एंजन लगा वाई लेकिन इसका पावर बस 11bhp है अगर कोई कमपनी 150cc का एंजन प्रोइट कर रही है तो एटलिस उनको 14bhp या फिर 15bhp तक का पावर प्रोइट करना चाहिए औ और गाइस इस बाइक में पीछे डिस ब्रेक नहीं है अगर पीछे डिस ब्रेक रियर डिस ब्रेक होता तो बहुत अच्छी भात होती तो गैस कैसा लगा यह वीडियो लाइक शेयर कमेंट करके बता दो अगर आप लोगों का कुछ भी सवाल है तो नीचे कमेंट जरू करो और साथी साथ एक से बढ़कर एक स्टन्स और धूमदड़ाख वीडियो देखने के लिए मेरा चानल सब्सक्राइब ज़रू करो कि मैं आपके लिए ऐसा ही वीडियो लेकर आता रहूंगा फिलाल के लिए इतना ही दोस्तों बाई बाई जैहिन और हां गाइस होगा तो आपके जो भी सवाल है नीचे कमेंट में डालो जो भी मेरा नेक्स्ट क्यूने वीडियो होगा मैं आप मेंसे कोई जो भी सवाल बहुत अच्छे सवाल होगे वह सेलेक्ट करके उसके ऊपर कोई वीडियो बनाऊंगा तो फिलाल के लिए इतना ही आप जाओ मुझे पर फॉलो करो यह मेरे इंस्ट्राग्राम आइडी जल्दी से जाओ फॉलो करो बाई बाई टेक केर जय हिन